हेलो दोस्तों, गुडीबनींग, कैसे हो आप लोग सब, I hope आप लोग अच्छे होगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ दोस्तों, और बात करना है आज फिर सपना की, क्योंकि सपना ने अपने घर से निकल की बहुत बड़ी गलती की है, और कल जो मैंने वीडियो डाला था, उ आपको एक बात बताती हूँ, कि सस्राल आपका था, आपकी बेटियों का पूरा-पूरा हक है, और आपका खुद का हक है, क्योंकि आप उनके घर की बहु हो, उनका कोई राइट नहीं बनता, आपको घर से निकालने का, और यदि आप निकल गई हो, तो यह आपने अपना का ही नुकसान किया है, सिधी बात इस तरीके से नुकसान किया है, कि अब आपको कोट का चेहरी करने पड़ेगी, केस करना पड़ेगा, तब जाके आपको अपनी बच्चियों के लिए राइट मिलेगा, यदि आप वहां रहती रहती ना, तो किसी के भी बाप में दम नहीं अपने घर में रहती रहती रहती, तो सायद किसी में दम नहीं थी, कि वो मुझे वहां से निकाल पाती, ना, मेरी सासू जी, लेकिन ये उस समय मुझे में समझ नहीं थी, ना समझी में मैं ने एक कदम उठाया था, तो सेम सिच्वेशन में अभी देखी, सपना की, कि उन्ह नहीं लगाए, सही, सायद हो सकता, आपनों को ये चीज बुरी लगे, लेकिन जो चीज सही है, सही है, कि सपना को नहीं निकलना था, कुछ भी हो रहा था, आप जैसे रेखा है, मानस भी ब्लॉक, वो भी रही रही है ना, आज अपने सस्राल में, कितने कुछ है, कम से कम व अपने बच्चियों के लिए, सब कुछ तो, काफी लंब हो पता है, केसे इस वगेरे, कौन ने जानी, कितने लंबे चलते हैं, क्यों टेंशन पालने का था, इस अच्छा, आप अपना यूट्यूब चैनल आपका चली रहा था, आपका अर्निंग का साधन था ही, आप सान् अच्छा, कल के दिन आपको ही सब कुछ होता, आज तो यह है, कि आप बोल रहे हैं, कि मत्रा वाला घर, फला फला धेरो बाते हैं, जो उनके वीडियो में सुनाई दे रही है, क्या पता किसको दे जाएं, हो सकता है, रिस्तेदार छीन लें, उनके सारी चीज़ें, हो सकता ह यह निकल गई तो सारा, कल के दिन बड़ापा ही दोनों साससुर का यह निकल जाएंगे ऊपर की और तो आराम से है, पूरी प्रॉपर्टी हम लोगी हो जाएगी, यह है, तो यहां पर भी सेम सीन मझे यह लग रहा है, कि आपके साससुर के भूती बुरी तरीके से कान भरे हैंगे उनके रिस्तेदार ही, मैं सही बोल रही है दोस्तों तो यहां पर सपना को यह था, सपना अलग हो जाती, सपना जो भी खाना अगर है, सब अपना अलग बनाने लगती, सब एट लास्ट यहार बच्चीयां हैं, कभी तो प्यार आता हूं उनको उन बच्चियों पर, कभी तो सोचते हो लोग, वही रहते रहते हैं, आज आप बच्चे को लेके अलग हो गए, तो अब उनकी सारी responsibility हट गई, सारा आप कुछ हट गया, वो देखेंगे भी नहीं, यह मैं अपने experience बूली में, बार बार बूली नो मेरे साथ भी, आज मेरी सासुजी कोई मतला भी नहीं रखती है, मेरी बच्च्छें से, इसी जगे लड़के होते न, इसी जगे सपना के भी लड़के होते न, तो साइद यह सीन कभी नहीं बनता, उनके सास सासुरों निकल ले नहीं देते, को कि यह आजकर अपनी समाज में एक कुरूती है, आज भी लड़कों को ही सबसे पहले रखा जाता है, लड़कियों तो है, ऐसा लगता है, आरे वो तो अपने परायगर चली जाएंगी, लड़किया किसकी होती है, यह है, तो इसी जगे लड़का होता, तो आराम से उसको निकलने देते, बलकि हाथ पर जोड़ते, यह चीज, यह सीन बनता, लेकिन अभी जो सीन बना है, वो सीन में सिर्फ मुझे सपना का ही नुकसान लग रहा है, उनके साथ से सुर का क्या नुकसान है, सपना खड़े पैर निकल गी वहां से आए, अपना सामान लेके निकल पर्मानेंट उसकी कोई अर्निंग, इस तरीके से तो है नहीं कि कोई विजनिस कर रही हो या कुछ कर रही हो, तो उनकी अर्निंग का एक पक्का एक सादन होता, लेकिन यहां तो मुझे कुछ भी नहीं लग रहा है, सिवाए उनकी यूट्यूब और जो भी इंस्ट्रग्र तो कम से कम आप बहां रहते रहते तो जो प्रॉपर्टी है आप उसमें पूरा हक आपका है और आज भी है, मांग सकते हैं ठीक है, आप जाओगे, केस लड़ोगे, सब कुछ करोगे, तो कितने सालों तक चलेंगी यह चीजें, केस का भारत का कानून तो आप लोगों को माल इनोंने घर से निकल के बहुत बड़ी गलती करी है, सपनाने, मान सकती हूँ, बहुत दुख जेलने हैं, मान सकती हूँ, इतना कश्ट हुआ है जिंदगी में, इतने टॉर्चरिंग सही हुई है, सब कुछ मान सकती हूँ, एक as a human being, as a lady, मैं सारी चीज़ समझती हूँ, क्य इसा लग रहा था, कि नहीं यार, यहां मेरी जिंदगी बर्वाद हो जाएगी, अब मुझे यहां से निकलना पड़ेगा, लेकिन बाद में मुझे रिलाइज हुआ कि काश में उस दिन नहीं निकलती है, अपने घर से, तो आज जो मकान, आज मेरी नननत खारी है बैटके, वो मकान, अट लास मेरी बच्चीयों का होता, भले ही मेरी सास के नाम दले कि मेरी सास को कोई कानून इतना हक नहीं देता कि मेरी बच्चीयों को और मुझे बाहर निकाल सकती है, तो यही सेम सिच्चुेशन में आपको बोल रही है, कि आपको भी यही सेम अधिकार है, कि उ webinarsे बोलते उकसा रहते हैं आपको निकालने के लिए बाहर उकसाते सब कुछ करते उनकी बातों में आके आप निकल गए लड़ाई जगणों में आप निकल गए तो मुझे यह चीज सही नहीं लग रही है दोस्तों मैं सही बोल रही हूँ और गलत बोल रही हूँ तो प्ल लाइफ का, क्योंकि दो-दो बच्चियां है, छोटी है बच्चियां, और मैं आपको यह बता दो, आज आप मायके भले ही गई हो, हो सकता आपको मेरी यह बात बुरी लगे, लेकिन जब तक मावाप है, जब तक मायका है, बस इतना याद रखना, मैं भी मायके में ही रह रहे कोई भी नहीं, सिवा है मावाप की है, तो आपकी मावाप को ले तो गई है, लेकिन मैं तो बस यही बोलूँगी कि भगवाण सब अच्छा हो आपकी लाइफ में, भगवाण से यही प्रेयर करूँगी कि अभी तक आपको जो सुख नहीं मिल पाए, आपको वो सुख आप बच्छे से अपने बच्चों की परवरिस कर पाओ, बस हम लोग तो यही गुड विशे से मांग सकते हैं, भगवाण से प्रेयर ही कर सकते हैं, आपके लिए दूआ कर सकते हैं, बागी तो कुछ नहीं, तो जैशी आराम दोस्तों मिलते हैं आपनों से दूसरे व्लॉग में बहुत जाएंगे